हेलो दोस्तों, Siita ki kahani में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज सीता का भाई नट्टू उसे लेने के लिए आया हुआ है और सब लोग नानी के घर जाने की तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पर राधा भी सीता के साथ जाने वाली है। तो चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होने वाला है। दीदी दीदी, सारी तैयारी हो गई है ना? कोई सामान छूटा तो नहीं है? हम कई दिन रुकने वाले हैं माँ के घर। हाँ राधा, सारी तैयारी तो मैंने रात को ही कर ली थी। अच्छे से सारा सामान पैक कर लिया है मैंने। खाने पीने के लिए भी कुछ चीज़ें रखी हैं। रास्ते में भूख लगेगी तो खाना खा लेंगे, ठीक है ना? अरे हाँ दीदी, ये तो आपने बहुत ही अच्छा किया। आपका गांव तो बहुत ही ज़्यादा दूर है, रास्ते में तो हम सबको भूख लग ही जाएगी। मैंने इसमें आलू के पराठे रखे हैं और इस वाले टोकरी में मैंने कुछ फ्रूट्स भी रख लिए हैं। सिंघाड़े, केले और अंगूर रखे हैं मैंने सबके लिए। अब हम आराम से खाते पीते हुए इंजॉय करके जाएंगे। <laughs> बड़ा ही मज़ा आएगा रास्ते में जाते हुए। अरे हाँ दीदी, मुझे तो वैसे भी सफ़र करना बहुत अच्छा लगता है और मैं तो खाते पीते हुए ही जाती हूँ, ऐसे तो मैं बोर हो जाती हूँ। अरे दीदी, वो आपने चना रखा क्या? मुझे रास्ते में चना खाना बहुत पसंद है। अरे हाँ, मैंने अच्छे से रख लिया है सब कुछ और साथ में हाजमोला की कुछ गोलियां भी मैंने रखी हैं, कहीं रास्ते में किसी को उल्टी ना हो जाए। ठीक है ना, सारी तैयारियां हो गई हैं राधा, तुम चिंता मत करो। अरे वाह दीदी, ये तो आपने बड़ा ही अच्छा किया। अब मैं जाकर नट्टू भाई को बोलती हूँ कि वो जल्दी से चले, कहीं देर ना हो जाए हमें। मैं अभी बुलाकर लाती हूँ नट्टू भाई को। <laughs> नट्टू भाई, सारी तैयारियां हो गई हैं, चलो अब चलते हैं माँ के घर। पता है ना, यहाँ से बस स्टैंड बहुत ही ज़्यादा दूर है और रास्ते में ऑटो भी बड़े ही मुश्किल से मिलते हैं। और हाँ बच्चों, तुमने अपनी सारी तैयारी अच्छे से कर ली है ना? देखो कुछ भूलना नहीं तुम, ठीक है ना? वहाँ जाकर मुझे परेशान ना करना। अरे मम्मी, हमने सारी तैयारी अच्छे से कर ली है, अब आप जल्दी से नानी के घर चलिए ना। हमारा तो बहुत ज़्यादा मन कर रहा है अभी से नानी के घर चले जाए जैसे हम उड़कर। <laughs> अरे मम्मी, बाकी तो सब तैयारी हो गई है, पर ना मुझे एक बार बाथरूम जाना है। मैं अभी बाथरूम होकर लाती हूँ, नहीं तो रास्ते में मुझे शुशु लगेगी तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाऊँगी। बस में तो मैं शुशु करने के लिए भी नहीं जा सकती। मैं अभी आती हूँ मम्मी, मेरा इंतजार करना, ठीक है ना? मुझे छोड़कर मत चले जाना, कहीं ऐसा ना हो तब तक मैं आऊँ आप सब यहाँ से गायब हो जाओ। मैं अभी दौड़ कर जाती हूँ और भाग कर लाती हूँ। अरे जल्दी चलो जल्दी चलो, मुझे तो बहुत जोर से शुशु लगी है। अच्छा हुआ मम्मी ने याद दिला दिया।
सोनल दीदी भाग भाग कर जाती, डोल डोल कर जाती। <laughs> सोनल दीदी सुसु करने दादी।
अच्छा बच्चों, सारी तैयारी अच्छे से कर लेना, ठीक है ना? मैं राघव जी से थोड़े पैसे मांग कर लाती हूँ, मेरे पास तो एक भी पैसे नहीं है। रास्ते में बच्चे कुछ ना कुछ खाने को मांगेंगे तो ज़रूरत तो मुझे पड़ेगी ही। राघव जी से कुछ ज़्यादा ही पैसे ले लूँगी। <laughs> माँ के घर जाके खूब ज़्यादा शॉपिंग करनी है मुझे।
अरे भाई नट्टू, रास्ते में बच्चों का और सामान का अच्छे से ख्याल रखना, ठीक है ना? कहीं कोई चोरी मत करवा देना कुछ सामान, रास्ते में बड़े ही चोर उचक्के होते हैं। और हाँ, इस बड़े वाले बैग का लॉक लगाकर अपने बराबर में रख लेना, सब चीज़ों का अच्छे से ख्याल रखना नट्टू। <laughs> अरे हाँ जीजा जी, मैं सबका अच्छे से ख्याल रखूंगा, बच्चों का भी और हाँ बड़े वाले बैग का भी। <laughs> आप बिल्कुल भी टेंशन मत करिएगा, मैं हूँ ना नट्टू सबका भाई बंधु। <laughs> आप तो मुझे ऐसे समझा रहे हैं जैसे मैं बच्चा हूँ। अरे हाँ हाँ, तू बच्चा नहीं पर लापरवाह है। <laughs> वैसे एक दो दिन में सीता को छोड़ने के लिए आ जाना वापस, ठीक है ना? और हाँ, मैं तुम्हारे घर नहीं आना चाहता, मैं नाराज़ हूँ तुम सबसे, ठीक है ना? क्योंकि तुम्हारे गांव में तो सब लोग तुम्हारे जैसे ही बेवकूफ़ हैं, वहाँ जाकर तो मैं ही आधा पागल हो जाता हूँ। ठीक है, अब तुम अच्छे से ले जाना बच्चों को। अब मैं जा रहा हूँ खेत पर, मुझे जाकर देखना होगा फसल कैसी है। मैं तो दो दिन से खेत पर भी नहीं गया हूँ। अच्छा ठीक है, मैं अब जा रहा हूँ, बच्चों का अच्छे से ख्याल रखना भाई नट्टू। चलो अब जाकर खेत को संभाल लेता हूँ, कहीं फसल ना खा गए हो जंगली जानवर।
अरे अरे, राघव जी तो बाहर की तरफ जा रहे हैं। राघव जी, राघव जी रुकिए, मेरी बात सुनिए।
हाँ हाँ बोलो सीता, क्या काम है? अरे वाह सीता, आज तो तुम बड़ी सुंदर लग रही हो। <laughs> अरे हाँ, वैसे तुमने मुझे क्यों रोका? मैं तो खेत की तरफ जा रहा था भाई, मैंने बोला ना मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकता हूँ, तुम जाओ उस अपने भाई नट्टू के साथ।
<laughs> अरे हाँ, वो तो मैं जा ही रही हूँ, पर ना आप मुझे थोड़े पैसे दे दीजिए, मेरे पास तो कुछ भी पैसे नहीं है और बच्चे तो ना रास्ते में ट्रेन में कुछ ना कुछ खाने को मांगेंगे ही, मेरे पास पैसे तो होने चाहिए ना राघव जी। लाइए आप मुझे कुछ पैसे दे दीजिए, फिर हमें जाना है।
<laughs> बस इतनी सी बात, यह लो सीता, खूब मजे करना, ठीक है ना? अच्छे से शॉपिंग वॉपिंग करके आना भाई। तुम भी बड़ी जल्दी कहाँ जाती हो अपने मायके, चली जाओ और खूब इंजॉय करना।
<laughs> अरे आपका बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया राघव जी, आपने तो मुझे कितने ही ज़्यादा पैसे दे दिए। अब मैं जाती हूँ माँ के घर, अब तो खूब इंजॉय करूँगी। <laughs>
देखो कैसे खिलखिलाकर हंस रही है मेरी सीता। <laughs> ठीक है सीता, अब मैं जा रहा हूँ खेत पर।
अरे वाह, कितने अच्छे हैं राघव जी, मुझे तो ढेर सारे पैसे दे दिए। अब तो मैं इन्हें संभाल कर अपने सामान के अंदर रख लेती हूँ छिपाकर, रास्ते में कोई चोर उचक्का देख ना ले।
जाकर देखता हूँ राधा और सीता दीदी तैयार हुई या नहीं, पता नहीं कितना समय लगा रहे हैं ये सब। अरे बेटा तुम अच्छे से तैयार हो गई हो ना स्वीटी, हमें जल्दी ही निकलना है।
मैं तो कब से हूँ रेडी तैयार, ले जाओ कोई नानी के घर।
<laughs> अरे बच्चे भी ना हमेशा ही ऐसी बातें करते हैं। चलो बेटा चलो, तुम्हारी मम्मी कहाँ है? पता नहीं कहाँ चली गई राधा दीदी। सीता दीदी, राधा दीदी कहाँ है आप? अरे जल्दी चलिए ना, हम लोग लेट हो रहे हैं।
अरे दीदी जल्दी चलिए, अब तो मुझसे रहा ही नहीं जा रहा, हमें जल्दी से माँ के घर जाना है। अरे हाँ राधा, मेरा भी यही हाल है, मेरा भी बड़ा मन है जैसे उड़कर चली जाऊं मैं माँ के घर। <laughs> चलो अब चलते हैं, नट्टू भाई हमारा इंतजार कर रहा है, वो नहीं तो हमें छोड़कर ही चला जाएगा। <laughs> हाँ चलिए सीता दीदी, मैं अभी चिंटू को लेकर आती हूँ। आओ बेटा चिंटू, चलो हम नानी माँ के घर जाएंगे, वहाँ पर खूब मस्ती करेंगे।
नानी माँ ते घर ताउंदा।
अरे हाँ बेटा, नानी माँ के घर पर ही जा रहे हैं, कितना ज्यादा खुश हो रहा है मेरा चिंटू।
मैं नानी माँ ते घर ताउंदा, हलवा पूरी खाउंदा।
<laughs> अरे हाँ बेटा, तुम हलवा पूरी भी खा लेना वहाँ पर।
अरे दीदी आपकी बातें खत्म होगी या नहीं? मैं तो यहाँ बैठा बैठा सूख गया हूँ, अब जल्दी से चलिए।
अरे अरे सॉरी नट्टू भाई, चलो अब चलते हैं, हम लोग तो अब बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गए हैं, ठीक है ना। आओ सोनल स्वीटी, अपना अपना सामान अच्छे से उठा लेना। और हाँ भाई नट्टू, ये सारे बैग ना तुम उठा लेना, मेरे हाथ में तो ये पर्स है, ठीक है ना, जो कि मैंने अपनी साड़ी से मैचिंग मैचिंग करके लिया है।
अरे ये दीदी ने कितना ज़्यादा भारी सामान मुझे पकड़ा दिया है। चलो भाई बच्चों जल्दी चलो।
और इस तरह से सब लोग बस स्टैंड की तरफ जाने लगते हैं।
चलो राधा दीदी आप भी चलो जल्दी से।
ये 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 नानी के घर जाएंगे, मस्ती करेंगे, हाँ खूब मस्ती करेंगे नानी माँ के घर, ला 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 ला। अरे अरे राधा, तुम अब से पहले थक गई हो क्या? चलो जल्दी चलो, मुझे तो बस स्टैंड का रास्ता भी नहीं पता है, कहीं नट्टू भाई हमसे आगे ना निकल जाए और हम तो रास्ते में खो ही जाएंगे। अरे हाँ हाँ दीदी, चलिए चलिए चलते हैं। और इस तरह से सब लोग बस स्टैंड की तरफ जाने लगते हैं और तभी यहाँ पर राघव भी खेत से आ जाते हैं।
अरे अच्छा है मैं खेत को देखकर आ गया, मेरी फसल तो बिल्कुल ही सुरक्षित है। लगता है सब लोग चले गए हैं। चलो अच्छा है, कुछ दिन तो सीता जी से पीछा छूटा मेरा। अब मैं यहाँ घर पर बड़े मजे से रहूंगा, <laughs> खूब मस्ती करूंगा, कोई रोक टोक नहीं होगी। ला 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 ला, ला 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 ला, अरे मुझे भूख लगी है, चलो मैं ये थोड़े से सिंघाड़े खा लेता हूँ। अपने खेत से लेकर आया था मैं, कितने मीठे सिंघाड़े दिख रहे हैं ये, चलो मैं इन्हें ही चट कर देता हूँ। खूब यहाँ पर एंजॉय करूँगा, घूमूँ फिरूँगा, मस्ती करूँगा।
और इस तरह से राघव सिंघाड़े खाने लगता है। और इधर नट्टू भी बस स्टैंड पर पहुंच जाता है।
आह, आह, अरे बहुत ज़्यादा थक गया हूँ मैं तो। दीदी ने मुझे कितना भारी सामान पकड़ा दिया और कितनी ज़्यादा दूर है ये बस स्टैंड। मैं तो यहाँ कुछ देर बैठ जाता हूँ। हाँ हाँ, मैं तो बहुत ही ज़्यादा थक गया हूँ। चलो यहाँ कुर्सी पर बैठकर कुछ देर आराम कर लेता हूँ। अरे ये सब लोग कहाँ रह गए, मेरे पीछे ही तो आ रहे थे। चलो मैं तो देखने नहीं जाता हूँ, मैं तो बहुत ज़्यादा थका हुआ हूँ, ये अपने आप ही आ जाएंगे कुछ देर में। हाँ चलो अच्छा है, बैठने के लिए कुर्सी मिल गई।
अरे हाँ हाँ, कितना ज़्यादा थक गई हूँ मैं तो चलते चलते। अरे हाँ, ये नट्टू मामा भी ना कितने ज़्यादा कंजूस हैं, हमें ऑटो में बिठाकर भी नहीं लाए, इतनी देर से हमें पैदल ही चला रहे हैं। हाँ मेरे तो पैर ही दुखने लगे और देखो खुद आकर कैसे कुर्सी पर पसल कर बैठ गई है। हाँ अरे हाँ, ये तो तुम सही कह रही हो सोनल दीदी, कितने ज़्यादा कंजूस हैं हमारे मामा, कितनी देर तक हमें पैदल चलाकर ही लाए हैं ये। मैं तो नानी माँ से इनकी शिकायत करने वाली हूँ, इतना कंजूस मामा कैसे उन्होंने हमारे घर पर भेज दिया। हाँ अरे देखो सोनल दीदी, बस आ गई है, चलो हम जाकर देखते हैं, हम बस के अंदर जाकर बैठ जाते हैं। अरे कितनी सुंदर है ये बस। अरे रुको मैं भी आ रही हूँ, मुझे भी बैठना है बस के अंदर। अरे वाह कितनी बड़ी है ये बस।
अरे अरे बच्चों क्या कर रहे हो तुम, इधर आओ मेरे पास। उस वाली बस में हमें नहीं बैठना है भाई, पता नहीं कहाँ पहुँचा देगी ये तुम्हें बस।
अरे क्या मामा जी, इस वाली बस में हमें नहीं बैठना है तो हमारी वाली बस कब आएगी? कितनी देर में जाएंगे हम नानी माँ के घर? अरे लगता है ये वाली है वो बस। अरे हाँ यही बस तो है, इसी में जाएंगे शायद हम नानी माँ के घर। चलो उस वाली बस में हम जाकर बैठ जाते हैं। अरे ये मम्मी अब तक क्यों नहीं आई, कहाँ पर ले गई मम्मी और राधा चाची? आओ स्वीटी, पहले हम मम्मी और राधा चाची का इंतजार करते हैं। अरे हाँ, हम मम्मी और राधा चाची के आने के बाद ही बस में बैठेंगे, नहीं तो वो यहीं पर रह जाएंगी और हमें ढूंढती रहेंगी। पता नहीं कहाँ पर रह गई है दोनों के दोनों। कितना मजा आता अगर वो आ जाती तो, अब तक तो हम बस के अंदर जाकर बैठ जाते।
अरे बेटा तुम यहाँ आराम से बैठ जाओ, ठीक है ना, तुम्हारी मम्मी और राधा भी आती ही होंगी। अरे देखो बस हॉर्न देने लगी है, लगता है बस जाने वाली है, कहीं हमारी बस छूट ना जाए, फिर रात तक कोई बस नहीं है। अरे ये राधा दीदी और सीता दीदी भी ना पता नहीं कहाँ पर रह गई। अरे बेटा तुम यहीं पर रुको, ठीक है ना, मैं देख कर आता हूँ राधा दीदी और सीता दीदी कहाँ पर रह गई, अब उन्हें ढूंढना होगा मुझे बस स्टैंड पर।
अरे कितना दूर है ये बस स्टैंड, मेरे तो चलते चलते पाँव ही दुखने लगे हैं। अरे बस भी आकर खड़ी हो गई है, चलो हम जल्दी से जाते हैं। अरे देखो बच्चे तो यहाँ पहले से ही पहुँचे हुए हैं। हाँ मैं तो बहुत ज़्यादा थक गई हूँ सीता दीदी, कुछ देर यहाँ कुर्सी पर बैठ जाती हूँ। ये चिंटू भी ना दूध पी पी कर इतना मोटा हो गया है। अरे नहीं, बच्चों के बारे में ऐसा नहीं बोलते, ठीक है ना, चिंटू को नज़र लग जाएगी। हाँ कैसी बातें बोलती हो तुम, आगे से ऐसा नहीं बोलना। मेरा प्यारा चिंटू बेटा देखो ना कितना क्यूट लगता है, गोलू मोलू। अरे लगता है बस चलने वाली है। अब ये नट्टू बेवकूफ़ कहाँ रह गया पता नहीं, आज हमें माँ के घर पहुँचाएगा भी या नहीं। हे भगवान, कहाँ चला गया ये नट्टू, अब इसे ढूंढ कर लाना होगा। चलो हम तो जाकर बस में बैठ जाते हैं, वो खुद ही आ जाएगा। अरे नहीं मम्मी, मामा जी तो आपको ही ढूंढने के लिए गए हुए हैं, वो पता नहीं अब कहाँ पर गुम हो गई। कैसे जाएंगे हम नानी माँ के घर। अरे हाँ मम्मी देखे ना, बस तो हॉर्न पे हॉर्न दिए जा रही है, लगता है बस तो अब हमारी छूट ही जाएगी। <laughs>
अरे अरे बेटा तुम घबराओ नहीं, आ गया तुम्हारा नट्टू मामा, ठीक है ना।
अरे भाई नट्टू कितने ज़्यादा लापरवाह हो तुम, इधर उधर घूम रही हो। चलो हम बस में जाकर बैठ जाते हैं। ये ये मामा जी आ गए, अब हम बस के अंदर जाकर बैठ जाते हैं। और इस तरह से सब लोग जाकर बस के अंदर बैठने लगते हैं। दोस्तों क्या आप सोनल स्वीटी की नानी माँ से मिलना चाहते हो और घूमना चाहते हो सोनल स्वीटी की नानी माँ के गांव में, तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम जल्दी ही जाने वाले हैं सोनल स्वीटी की नानी माँ के घर, तो जल्दी ही मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।